खेत में इस्तिमाल होने वाले यूरिया में भी ब्रश्टाचार ब्रश्टाचार को रोकने के लिए मोधी सरकार ने किया नीम की स्प्रे का उप्योग करोडों की हेरा फेरी होती थी यूरिया से आज कल क्यों जरूरी हो गया है यूरिया किसानों के लिए और दोस्तों क्या आप जानते हैं खेत में यूज होने वाला यूरिया फैक्टरी में कैसे बनाये जाता है और क्या आपको पता है इसमें क्या क्या मिलाये जाता है और इसे छोटी छोटी गोलियों में कैसे बदला जाता है और क्यों इसमें नीम का रस मिलाये जाता है अगर आ जा है वो इंटरनेट हो या फिर बड़ी-बड़ी इमारुतो वाली एकनॉमी क्यों ना हो खेती इन सब की नीव है क्योंकि जब तक खेती बड़े लेवल पर नहीं होगी और अनाज खूप सारा नहीं होगेगा तब तक एक भीडी हमेशा खाने के पीछे भागेगी और आज क ज़ादा जरुरी होते हैं क्योंकि इन तीनों चीजों से पौधे अपना खाना बना लेते हैं लेकिन कुछ और भी ऐसे elements होते हैं जो ना तो पानी से मिल सकते हैं और ना ही सूरत से यह चीजे मिलते हैं मिट्टी से और इन में सबसे ज़ादा important है nitrogen क्योंकि इसी से कोई जो जड़ों के रास्ते से हमारे पेडों में जाता है और इस जरूरत को पूरा करने के लिए हमें फर्टिलाइजर्स की जरूरत पढ़ती है। जरूरत की को इस खाद ने कैसे बदल का रख दिया है। बहुत बड़ी बड़ी फैक्टरी लगाई जाती है। इंडिया में अभी सिर्फ 20% यूरिया इंपोर्ट किया जाता है। बाकी 80% यूरिया लगबग भारत में ही प्रोड्यूस कर लिया जाता है। फैक्टरी में यूरिया बनाने का काम तीन स्टेजिस में पूरा होता है। पहले स्टेज में लिक्विड यूरिया तयार किया जता है। तो जैसा ही हमने आपको बताया कि यूरिया के अंदर नैट्रोजन होता है और उस नैट्रोजन गैस को एट्मोस्फियर से जमीन के अंद इस कार्बन डायोकसाइड गैस को भी नैचरल गैस से लिया जा सकता है एमोनिया को कार्बन डायोकसाइड की रियक्शन से लिक्वीड अमोनियम कार्बो माइट और बहुत ज़ादा हीट जनरेट होती है इस हीट को भी आगे की प्रोसेस के लिए यूज कर लिया जता है यहां और यूरिया बनाने की पहली स्टेज खत्म होती है सेकंड स्टेज में लिक्विड अमोनियम गारवे माइट में और ज्यादा टेंपरेचर एड़ करते हैं ताकि उससे पानी को अलग कर लिया जाए और जितना हो सके सॉलिड अमोनियम कार्बोनेट हमें मिल पाए आपने कभी देखा होगा कि यूरिया बहुत ही बारिक दाने जैसे होते आप सोच रहे होंगे कि इतने बड़े अमाउंट में इतने छोटे धाने कैसे बनाए जाते होंगे दरसल इन्हें एक बड़े कूलिंग टावर के अंदर बनाए जाता है तो जादा तर टाइम ऐसा होता है ये बड़े बड़े टावर असल में चिमनी होते हैं जिसकी मदद से गरम गैस ठंडी होकर एट्मोस्फियर में छोड़ी जाती है। क्योंकि गरम गैस को गवर्मेंट के रूल के हिसाब से नॉर्मल एन्वाइरन्मेंट में सीधे नहीं छोड़ा जा सकता है। उसको ठंडा करके एन्वाइरनमेंट में छोड़ना होता है तो सेम प्रोसेसर के लिए लंबी-लंबी चिमनिया लगाई जाती है ताकि उपर जाते बग वैपर ठंडी होकर बाहर निकले लेकिन यूरिया की केस में कूलिंग टावर का काम उल्टा होता है इसमें उपर से अमोन इसे बैल्ट की सहाइता से इन सारे बॉल्स को एकठा किया जाता है और एक कनवेर के उपर से पास किया जाता है अब यहाँ पर आता है हमारा दूसरा प्रोसेस जैसे हम बोलते है नीम कोटेड यूरिया आजकल मार्केट में नीम कोटेड यूरिया मिलने लगा है दरसल यू यूरिया सबसीडी का मिस्यूज होना ग्रीन रेवलेशन के दोरान ही सरकार यूरिया पर फार्मर्स को सबसीडी दिता है जिसे केवल 270 से 280 रुपे में किसान को 5G यूरिया का बैग मिल जाता है लेकिन धीरे धीरे कमर्शल निरस्ट्री ने भी दोखा धड़ी से सबसीडी वाला यूरिया को दूसरे कामों में इस्तमाल करना शुरू कर दिया जिससे उनको तो खूब प्रॉफिट हुआ लेकिन सबसीडी का अननेसेसरी बर्डन सीधे गवर्मेंट को आने लगा यूरिया का कमर्शल यूज ना हो पाए इसी वज़े से उसके उपर लीव का स्प्रे किया जता है जिससे दो फाइदे होते एक तो लीव स्प्रे के बाद यूरिया दूसरे किसी प्रॉसेस में यूज नहीं कर सकते और दूसरा नीम अगर जमीन के अंदर जाता है तो जो भी खतरनाक कीट होते जो प्लांट को खराब कर सकते है वो प्लांट के पास नहीं आते है इस वज़र से यूरिया के दाने पर नीम का स्प्रे कर दिया जता है और फिर 5 केजी का वजन करके यूरिया को पैक करके पहुंचा दिया जता है केमिकल एंड फर्टिलाइजर मिनिस्ट्री के अनुसार देश में यूरिया का कॉंसेप्शन 2015 से 2016 में 39.95 मिलियन टन था जो 2018 में बढ़कर 31.55 मिलियन टन पहुंच गया है जाते जाते आईए जान लिजे कि यूरिया के खेतों में अपलाई कैसे किया जाता है आप देखते होंगे कि जादतर आजकल किसान जमेन के उपर ही फैंक देते है और तुरंत ही खेतों में पानी डाल देते है लेकिन ये एकदम गलित प्रसेस है इसे यूज करने से यूरिया का पूरा रोल ही खत्म हो जाता है जैसे ही यूरिया बनाने के का खोद कर उसमें यूरिया डालना चाहिए प्लांट या सीड की अल्मोस्ट 10 सेंटिमिटर के बाजू में ध्यान रहे कि यूरिया को एकदम बीच के साथ भी नहीं देना है एक बार कट्टे में भरने के बाद यूरिया पर थोड़ी मिट्टी डाल कर उसे बंद कर दीजे स जादा अमाउंट में और बार बार इस्तिमाल करने से प्लान की पत्तिया जल जाती है और हो सकता है कि जडों का डेवलप्मेंट भी रुक जाए वैसे क्या आपको पता है कि हमारे देश में कैसे इस यूरिया और इसके साथ इस्तिमाल होने वाले बीजों ने देश में खेत आलात ये थी कि गेहू चावल जैसे बेसिक फूड के लिए भी हमें विदेशी मदद लेनी पड़ रही थी। इसलिए आजादी के बाद से भारत सरकार ने भूख मरी गरीबी और मेल निट्रेशन और फूड इंसेक्यूरिटी को खत्म करने पर पूरा ध्यान दिया। ऐसे में देश के 30 करोड पॉपिलेशन की फूड रिक्वार्मेंट का पूरा करना इंपॉसिबल था। दूसरे विश्वयुद के बाद जब एगरी प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए लगातार रीसर्च किये जा रहे थे। तब प्रोफेसर नॉर्मेन बॉर्गलर ने गेह से हाइब्रीड प्रजातिक के बीज मंगाए जिनको हाई होल्डिंग वराइटी यानि की HYV कहा जाता था लेकिन देश पहले से ही अकाली जैसे हालात से जूज रहा था। ऐसे में डाइरेक्ट नए सीड को खेतों में यूज करने का रिस्क देश नहीं उठा सकता था। इस स्कीम शुरू की गई। प्रोडक्शन लगातार बढ़ने लगा। ग्रीन रेवलिशन ही था जिसकी वज़ा से भारत के रूरल समाज में बड़े लेवल पर बढ़ला हुए। सोसाइटी प्रोग्रेस करने लगी। अरब खेती अनाज उगाना ना सिर्फ पेट भरने का साधन था बलकि सर्प्लेस से ये रूरल सोसाइटी के इंकम का भी एक साधन बन गया। जिससे वहां का सोशल और एडुकेशनल डेवलेप्मेंट तेजे से होने लगा। तो ये था यूरिया बनने का पूरा प्रोसेस। अगर कुछ रह गया है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बिताएगा। और व